Hello everyone, स्वागत है आपका APC Academy के YouTube चैनल पे आज हम डिस्कस करेंगे हिमार्चल पर्देश के weekly current affair जो आपके upcoming exam के लिए काफी important रहेंगे तो डिस्कस करते हैं first question हिमार्चल पर्देश में कहां पर पर्देश का पहला digital पुस्तकाल्य बनेगा बिहर इन हिमार्चल पर्देश first digital library will be built first option है हमिर्पूर, second है बिलासपूर, third है मंडी और fourth है शिमला तो right option रहेगा बिलासपूर बात करें बिलासपूर के जो उपायुक्त हैं आवित हुसेन सादिक उन्होंने बताया कि जिला पुस्तकाले को अगले स्तर पर ले जाने के लिए इसे digital किया जाएगा इस कारे को करने के लिए जिला प्रशासन corporate social responsibility के माध्यम से बज़ट का प्रवधान किया जाएगा हिमालचल परदेश का जो पहला महरसी वेद व्यास गुरुकुल विद्यालया बिलासपूर जिले की ग्राम पंचायत जबली में खोला जाएगा ये भी आपके लिए एक important question बनता है कि सबसी पहला महरसी वेद व्यास गुरुकुल विद्यालया कहां पे खोला गया है बिलासपूर के सिरी नैना देवी बिधान सभा की अंतरगत चंगर क्षेतर की कोट खास पंचायत के गौम बरेडा में लगभग 45 क्रोड की लागद से परदेश का पहला सोलर प्रोजेक्ट बनाया गया है बात करें इस प्रोजेक्ट के नाम की तो इसका नाम है बैराडोर और इसकी कैपस्टी है 5 मेगावाट विजली देता है डिस्कूस करते हैं नेक्स क्वेशन CBI के नए निदेशक IPS परबीन सूथ हिमाचल परदेश के किस जिले से समबंदित है New CBI Director IPS परबीन सूथ belongs to which district of हिमाचल परदेश First option है कुलू, Second है कांगरा, Third है मंडी और Fourth है शिमला तो right option रहेगा कांगरा करनाटक के DZP परबीन सूथ को CBI का नया चीप बनाया गया है परबीन सूथ 1986 बैच के भारत्य पुले सेवा अधिकारी है CBI का नया डारेक्टर एक चेंस मीती के द्वारा बनाया गया है इस समीती में परधान मंत्री, नरेंदर मोदी, भारत के मुख्या न्यदीज, डिवाई चंदर चूर और लोगसभा बिपक्स के नेता अधिर रंजन चौधरी सामिल है इसके अलावा बात करें, जो आपका कांग्रा डिस्टिक है, वहाँ पे और भी बहुत सारी फेमस परसनल्टी है जैसे भारत के सबसे पहले परंबे चक्कर विजेता, मेजर सोमनात सर्मा, उनका संबंध भी कांग्रा डिस्टिक से है और बात करें, जनरल विश्वनात सर्मा के बारे में, जो थल सैना के पंद्रों अध्यक्ष बने थे, उनका संबंध भी कांग्रा डिस्टिक से है मेहर चंद महाजन, जो सर्वोच नयल्या में तीसरे नयाइधीस बने थे, वो भी कांग्रा से ही विलॉंग करते है बात करें, हिमाजचल में सबसे ज़्यादा जो पॉपुलेशन है, वो कांग्रा डिस्टिक में ही है डिस्कस करते हैं, नेक्स कोशन हिमाजचल परदेश जन जातिया सलाहकार परिशत के अध्यक्ष कौन बने है फर्स्ट ऑप्शन है जगत सीनेगी, सेकिंड है रवी ठाकूर, थर्ड है डॉक्टर जनकरास परिशत और फूर्थ है सुखविंदर सी सुखू तो राइट ऑप्शन रहेगा, सुखविंदर सी सुखू ये अध्यक्ष बनाए गए हैं अभी, अगर बात करें उपाध्यक्ष की जगत सीनेगी, जो आप MLA है कि नौर्डिस्टी के, उनको बनाया गया है उपाध्यक्ष और इसके कुछ सदस्य बने हैं, जैसे रवी ठाकूर, ये MLA है लहौल स्वीती से, और डॉक्टर जनकरास परिसद ये MLA हैं चमबा से, तो इनको बनाया गया है सदस्य, इसके अलावा कुछ और भी सदस्य बनाए गए हैं, बात करें जन जाती सलाहकार परिसद का गठन कैसे होता है, अनुछेद 4 के प्रावधानों के अनुसार, भारत के सविधान की पांचवी अनुसुची के, अ हिमालचल परदेश में कहां पर अंतरास्टिय सुटिंग रेंज बनाने का परसाव रखा कया है, wherein हिमालचल परदेश has been proposed to set up an international सुटिंग रोंज, फर्स्ट ऑप्शन है कांगरा, सेकिंड है मंडी, थर्ड है चमबा और पूर्थ है शिमला, तो राइट ऑप्शन रहेगा बिक्रमा दित्यशी ने कहा कि परदेश सरकार द्वारा शिमला के कटाशनी में सुटिंग रेंज सापित करने के लिए भूमी चैनित की गई है, बात करें शिमला में वो जगा कटाशनी है जहां पे international सुटिंग रेंज बनाई जाएगी, राज्य सरकार ने मुक्केवाजी क साइट है, वो बकाया है, इसके लिए वहाँ पे अंतरास्टिय सुटिंग रेंज स्तापित के जाएगी, विसक्स करते हैं नेक्स क्वेशन, हिमाचल परदेश के किन दो स्थानों पर ए बस डिप्पू खोले जाने का परस्ताव रखा गया है, at which two places of हिमाचल परदेश, it was proposed to open e-bus डिप्पू, first option है, शिमला नहान, second है, शिमला धर्मचाला, third है, कांगडा मंडी, और fourth है, बिलासपूर उन्ना, तो right option रहेगा, शिमला नहान, मुख्या मंत्री ने, हिमाचल परदेश, बस स्टेंड परबंदन एवं विकास पराधिकरन द्वारा, अगले दो वरसों के बीतर इसे प्यार किया जाएगा, इसके अतिरिक हमिर्पूर शिले के नदौन में, e-bus डिप्पू के निर्मान के लिए, जमीन चिनित की गई है, इस बजट में, CM सुक्विंदसी सुक्षू ने कहा, कि कई गोशनाएं की, और बजट में उन्होंने एहलान किया, कि की गई है, मुक्यमंत्री सुक्विंदसी सुक्षू के द्वारा, डिस्कूस करते हैं, नेक्स कोईशन, हिमाचल पर्देश में कितने रामसर स्थल है, how many रामसर साइट्स are there in हिमाचल पर्देश, first option है, two, second option है, three, third option है, four, और fourth option है, five, तो right option रहेगा, three, बात करें, कौन- था, 2005 में, दूसरी साइट है, पॉंक डैम, इसको डेकलेर किया गया था, 2002 में, इसके बाद, थर्ड वाली है, चंदर ताल जील, इसको डेकलेर किया था, 2005 में, रेनुका है, सिर्मौर डिस्टिक में, पॉंक डैम है, कांगडा डिस्टिक में, और चंदर ताल जील है, लौह साइट्स की, तो 75 रामसर साइट्स हैं पुरे भारत में और सबसे पहले जो रामसर साइट्स थी, वो चिलकालेग को बनाया गया था, जो चिलकालेग है वो आपके उरिशा में है, और सबसे बड़ा जो बै्ट लैन्ड था वो सुंदरवन है, पस्चमी बंगाल में पढ़ता है, discuss करते हैं next question, हिमाचल परदेश के किस रास्टिय उद्यान में मोनाल की संख्या बड़ी है, in which national park of हिमाचल परदेश, the number of मोनाल has increased, first option है पिन वैली national park, second है great हिमालिय नेशनल परदेश, और third है इंद्र किला national park, यह सारे के सारे national park हिमाचल में हैं, और यह सारे के सारे हम अलग-अलग करके इनको discuss करते हैं, पिन वैलिय जो नैशनल पारक है ये आपके लौहल स्पिति डिस्टिक में है, ग्रेट हिमालिय नैशनल पारक ये आपके कुल्लू डिस्टिक में पड़ेगा, और इंदर किला भी कुल्लू डिस्टिक में है, और सिंबल वाड़ा है सिर्मोर डिस्टिक में, चार हमारे नैशन पारक था उसका ही नाम बदल के गोपालपुर को नेशनल पारक बनाया गया है अब टोटल बात करें तो पहले पांच ते प्लस वन हो गया टोटल सिक्स होगी नेशनल पारक ही मार्चल परदेश में अब राइट ऑप्शन की बात करें कि सबसे ज़्यादा मोनाल की संख्या कह कांट किया गया था जब-जब 2015 में 90 थी और 2022 में 168 होगी और वर्तमान में बात करें तो 176 टोटल मोनाल की संख्या को कांट किया गया है 2030 में डिस्कूस करती है next question चंबा में कला और संस्किती को सरक्षित करने के लिए जिला परसासन द्वारा कौन सी योजना शुरू की गई है विच स्कीम वाज लॉंच्ट बाइ डिस्टिक एडिस्टिक में ही है तो राइट ऑप्शन रहेगा चंबियाल प्रोजेक्ट चंबियाल प्रोजेक्ट के तहत सिल्पकारों और कलाकारों को बेहतर व्यवस्था उपलब्द करवाने के साथ इनकी आर्थिकी को भी सबल बनाने के लिए ये वाला प्रोजेक्ट सुरू किया गया है जिला परसासन की पहल चंबियाल प्रोजेक्ट को भारत सरकार द्वारा मंजूरी दी गई है इसकी जो पहली किस्त है वो भी जारी कर दी गई है 90 लाक रुपए है पहली किस्त जो जारी की गई है चंबियाल प्रोजेक्ट के लिए डिसकस करते हैं next question हिमाचल पर्देश की पहली Advanced Life Sports Ambulance किस जिले में परिचालित होगी हिमाचल पर्देश First Advanced Life Sports Ambulance will be operational in which district First option है शिमला, Second है हमिरपूर, Third है बिलासपूर और Fourth है उन्ना तो right option रहेगा बिलासपूर बिलासपूर के उपायुक्त, आविद हुसेन साधिक का कहना है कि Advanced Life Sports Ambulance सिवा जल्ड ही बिलासपूर में सुरू की जाएगी इसके लिए त्यारियां सुरू हो चुकी है यह High Tech Ambulance, Corporate Social Responsibility के माध्यम से परिचालित की जाएगी इससे पहले हमने डिस्कूस किया कि जो E-Library है वो भी बिलासपूर में ही बनाई जाएगी उसके लिए भी जो बिलासपूर के DC है उनके द्वारा यह कहा गया अभी यहां पर Advanced Life Sports Ambulance की घोशना की गई है हिमाचल का अब एक मातर जो AIMS हैं वो बिलासपूर में है HPCL कहां 500 क्रोड रुपए की ethanol plant स्थापित करेगा Where will HPCL set up an ethanol plant worth 500 क्रोड First option है कांगरा, Second है उनना, Third है बिलासपूर और Fourth है चमबा बात करें HPCL की full forum हिंदूस्तान Petroleum Corporation Limited तो इसका right चो option रहेगा वो है उनना उनना जिले के जीतपूर बहेरी में 500 क्रोड रुपए की लागत से ethanol से अंतर स्थापित किया जाएगा Company के आग्रैप पर मुक्या मंत्री ने जिला परसासन को plant के लिए 20 एकर जमीन उपलब्द करवाने के निर्देश दिये हैं इसके अलावा जो उनना है वो बहुत important district है अगर बात करें हिमाचल का सबसे लंबा वाला पुल तो वो भी आपके उनना डिस्टिक में है उसका नाम है हरोली और इसकी length है 773 meter या 774 meter इतना लंबा है पहले इससे पहले हुआ करता था यमुना पुल यमुना था आपके सिर्म अभी जो बना है वो उनना डिस्टिक में बना है इसके अलावा उनना में हिमाचल का पहला बलक ड्रग पारक स्थापित किया गया है साथ में हिमाचल का पहला मेगा फूड पारक को भी यहीं पे स्थापित किया जाने की घोशना हुई है चलते हैं next question पे यह हैं आपको third option है 34 और fourth option है 36 तो आप comment box में answer लिखेंगे यह थी हमारी आज की वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को like करें, share करें, comment करें और हमारे YouTube चैनल को subscribe चरूर करें, thanks for watching